Welcome to Beat the Street. ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है VIDEOCON INDUSTRIES के शेयर होल्डर्स के लिए। अगर आप VIDEOCON के शेयर होल्डर हैं और अगर ये वीडियो देख रहे, अगर आप शेयर्स होल्ड करते हैं तो ये वीडियो ज़रूर देखिए और उन लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें ये वीडियो जो VIDEOCON के शेयर होल्डर्स हैं। इस वीडियो के अंदर हम लोग आपको ये बताने वाले हैं कि VIDEOCON में अब आगे क्या होगा। VEDANTA ने इसको खरीद लिया है, कौड़ियों के भाव में खरीदा है, आप सभी को मैं बता देता हूँ, ठीक है। तो इस वीडियो में हम करेंगे पूरे VIDEOCON के बारे में जानेंगे क्या क्या है, कैसे है और शेयर होल्डर्स का क्या होगा और किन किन बैंक्स को फ़ायदा हो सकता है और ये सारी चीज़ें हैं और अभी जो DELISTING पे खबरें चल रही है वो सब क्या है, सारी चीज़ें हम बात करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। तो ये हमारा Telegram चैनल है जो कि एक ऑटोमेटेड स्टॉक मार्केट फीड है। अगर आप देख सकते हैं यहाँ पे Beat The Street आपको सर्च करना है और आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे सभी तरह की reports, brokerage reports, con call वगैरह सब एक साथ एक जगह आ जाती है। अभी मैं वो सारी चीज़ें नहीं दिखाऊंगा, बट मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात करने वाला हूँ यहाँ पे VIDEOCON DELISTING पे। अगर आप देखोगे तो हम लोग ने ऑलरेडी यहाँ पे, अगर आप देखोगे ये पढ़ लो, यहाँ पे हम लोग ने पिंड मैसेज में क्या लिख रहा है, don't buy VIDEOCON, the resolution plan is out, you will get zero rupees, same like DHFL and Lakshmi Vilas Bank, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें डिस्कस करी थी, उसके बाद हम लोग ने पहले ही बता दिया और अभी भी बता रहा हूँ क्योंकि VIDEOCON में आप सभी को पता है अभी अपर सर्किट लगा हुआ है और अभी थोड़ी देर पहले बस ये अपर सर्किट खुला है। और मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि अब यहाँ पे कभी भी DELISTING का नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है ना। DELISTING का नोटिफिकेशन कैसे आएगा, बिल्कुल जैसे वैसे जहाँ पे है ना DHFL और लक्ष्मी विलास के केस में आया था। अभी आपको पता है DHFL में एक दिन शाम को नोटिफिकेशन निकाल दिया स्टॉक एक्सचेंज ने, बोल दिया कल से ट्रेडिंग नहीं होगी। तो बिल्कुल इसमें भी ऐसा ही होगा। आप क्यों खरीद रखे हैं, क्यों ले रखे हैं? मैंने DHFL का जब DELISTING वीडियो बनाया था तब मैंने दो शेयर के बारे में बोला था कि दो शेयर में बिल्कुल ऐसा ही होगा, और उसमें से एक शेयर था VIDEOCON और दूसरा है जेट एयरवेज। जेट एयरवेज के बारे में अगर आपको जानना है तो जेट एयरवेज का फंडामेंटल एनालिसिस यहाँ पे अटैच कर दूंगा, आई बटन दबा के देख लीजिएगा। VIDEOCON में सबसे चौंकाने वाली बात क्या है, देखो मैं आपको समझाता हूँ। एक तो है ना उसकी लिक्विडेशन वैल्यू जो थी ना 2500 करोड़ थी। लिक्विडेशन वैल्यू मतलब क्या होता है कि कंपनी को है ना कंपनी के एसेट्स को पार्ट पार्ट में बांटेंगे और बेचेंगे तो कितना रुपए मिलेगा, मतलब जो है ना कचरे के दाम पे जब बेचते हैं ना तो वो होता है। तो ये 2500 करोड़ वैल्यू थी और यहाँ पे VEDANTA कितने रुपए दे रहा है, 2900 करोड़, मतलब लिक्विडेशन वैल्यू से बहुत बहुत ही कम आ, मतलब फ़र्क है। और इनकी जो फेयर वैल्यू है, मतलब इसकी जो असली कीमत है वो 4000 करोड़ है। मतलब एक तरीके से वोडा इसको है ना VEDANTA को ये एसेट एक तरीके से वापस यहाँ पे फ्री में मिल गई है। अगर आप देखोगे 2900 करोड़ की ये एसेट है और इसमें फेयर वैल्यू यहाँ पे 4000 करोड़ की है। और VEDANTA को एक और फायदा है, रवा ऑयल फील्ड जो है, जो इनके लिए एक बहुत बड़ी एक आ, मतलब माइनिंग सोर्स है, रवा ऑयल फील्ड वगैरह अगर आप देखोगे तो उसमें ऑलरेडी VEDANTA का स्टेक है और इसके बाद जो VIDEOCON का स्टेक था वो भी इनका हो जाएगा। तो यहाँ पे VEDANTA के एक बार एक स्पोक्स पर्सन ने भी यही बोला था कि हम लोग इसको इसलिए खरीद रहे हैं because यहाँ पे हमें ये रवा ऑयल फ़ील्ड में स्टेक मिल जाएगा, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें अब मैं आपको लेके चलता हूँ RESOLUTION PLAN, क्योंकि आप लोग को लगता है कि ये सारी चीज़ें बिल्कुल है ना, आ, वो है मीडिया वाले गलत है, वो वीडियो, ये जो VIDEOCON है ये तो अगला आ, वो बन जाएगा, बहुत बड़ी है ना, बजाज इलेक्ट्रिकल बन जाएगी। अगर आपको ऐसा लग रहा है तो मैं आज आपको सारी चीज़ें बता देता हूँ। सबसे पहले अगर अपन बात करते हैं यहाँ पे अमाउंट की और उन सब चीज़ों की, देखो क्या है ना, लोगों को समझ नहीं आता, हम लोग इतनी बार बता चुके हैं, बट आज हम लोग ने ना बिल्कुल ऑफिशियल डॉक्यूमेंट ही निकाल लिया। देखो सबसे पहले कितने रुपए यहाँ पे मिलेंगे ना, यहाँ पे अगर आप देखोगे सिक्योर्ड फाइनेंशियल क्रेडिटर्स को 4.89 मिलेंगे और किसी और, एक और तरह के जो सिक्योर्ड फाइनेंशियल क्रेडिटर होते हैं उनको 4.56, अनसिक्योर्ड को 0.62, बाकियों को 0 मिलेंगे, ऑपरेशनल क्रेडिटर को 0.72 मिलेंगे। टोटल क्लेम्स अगर हम देखें यहाँ पे सत्तर हज़ार करोड़ का लोन था, जिसमें से चौंसठ हज़ार करोड़ का अप्रूव किया गया, मतलब एक्सेप्ट किया गया, उसमें से केवल उनतीस सौ बासठ करोड़ रुपए पे किया जाएगा। केवल जो यहाँ पे रिकवरी हो रही है केवल चार परसेंट की हो रही है, मतलब बैंकों को कोई भी तरह का फायदा नहीं है। ये मान के चलो बैंकों का ही पूरा का पूरा नुकसान है। अगर आप देखोगे टोटल हेयर कट है, और यहाँ पे कंपनी ने क्या बत-, ए, कंपनी ने क्या, NCLT के जो जज है उन्होंने क्या बोला, हेयर कट, टॉन, टॉनशोर या फिर टोटल शेव, मतलब पूरे पूरे बाल ही उधेड़ दिए है ना, ये बिल्कुल टॉन्ट मार रहे हैं वो लोग। चलो ये बात तो हो गई। अच्छा इसमें एक और इंपॉर्टेंट बात यह है कि दो सौ बासठ करोड़ रुपए कैश में पे किया जाएगा, ठीक है, और बाकी जो छब्बीस सौ करोड़ रुपए है वो ये लोग कैसे पे करेंगे, एनसीडीज के थ्रू पे करेंगे, जो भी है ना बहुत सालों में दिया जाएगा। और दो सौ बासठ करोड़ भी कैसे आ रहा है, क्योंकि दो सौ बासठ करोड़ में से दो सौ करोड़ तो है ना VIDEOCON INDUSTRIES की तेरह कंपनियों का यहाँ पे कैश बैलेंस ही है। अगर आप देखोगे इनको टोटल थर्टीन कंपनीज मिलेगी, यहाँ पे कंपनी ने डिस्क्लोज भी किया है, NCLT ने थर्टीन कंपनीज मिलेगी, जिसमें बहुत सारी तरह तरह की कंपनीज है। चलिए अब यहाँ पे एक मुख्य उस पे आ जाते हैं जो कि आप सब देखना भी चाह रहे होंगे कि यहाँ पे इक्विटी शेयर होल्डर्स का क्या होगा। तो ये लीजिए इक्विटी शेयर होल्डर्स, आपको सर्च करना है तो बिल्कुल हम बता देते हैं। यहाँ पे एक और बात लिखी हुई है, मैं पढ़ लेता हूँ, DELISTING of shares of VIDEOCON INDUSTRIES LIMITED, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है। अब और कोई सबूत चाहिए क्या आपको? और कोई सबूत चाहिए तो हमें कमेंट में या फिर बता देना, व्हाट्सएप कर देना। बेच दो, बेच दो, बेच दो, पैसा बच जाएगा। अगर आपको कुछ भी लग रहा है ना वोडाफोन VIDEOCON में कुछ ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, अभी चार रुपये है सर्किट तो लग ही रहा है, पाँच रुपये तो कल हो ही जाएगा, पच्चीस पाँच परसेंट कमा लेंगे। पाँच परसेंट के चक्कर में हंड्रेड परसेंट खो दोगे तुम। Capital protection is much more important than capital appreciation, ठीक है ना। कैपिटल ही नहीं होगी ना तो कैपिटल एप्रिसिएशन छोड़ो, कुछ भी नहीं बचेगा। कितनी बार बता दिया है, अभी DHFL में इतने लोगों का नुकसान हुआ है और हमको बहुत सारे लोगों ने बोला है कि आपका वीडियो हम लोग ने पहले क्यों नहीं देखा, अगर देखा होता तो हम बच जाते। और अभी ये VIDEOCON का भी वीडियो मैं इसलिए बता रहा हूँ, शायद ये सब चीज़ें कोई और तो अपडेट करेगा नहीं, बट मैंने कहा कि हम बाकी सारे स्टॉक एनालिसिस छोड़ के आपको पहले बता देते कि भाई आपके जो शेयर्स हैं उनके हाल ये होंगे, तो ये सारी चीज़ें। अब मैं आपको वो भी बता देता हूँ। देखो अगर आप देखोगे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, अपॉन यहाँ पे, अ, capital reduction issuance of new equity shares we merge V L shall hold hundred percent of यहाँ पे VTL, ठीक है। वो तो चलो ठीक है, वो सारी चीज़ें कैपिटल रिडक्शन अगर आप देखोगे ना यहाँ पे नील बताया है, ठीक है। चलो मैं यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न भी दिखाई देता हूँ।
ये देखो, the interest of existing equity share holders altered by resolution plan is as under. यहाँ पे VIDEOCON industries limited equity share holders, अभी अगर आप देखोगे इतने शेयर्स हैं मार्केट में, इसके बाद कितने शेयर्स बच जाएंगे? जीरो। यहाँ पे अगर आप देखोगे वोटिंग हेल्ड बिफोर, यहाँ पे C I R P voting held after C I R P, voting भी जीरो, शेयर्स भी जीरो। आप समझ गए, हंड्रेड परसेंट अगर आपके पास यहाँ पे शेयर होल्डिंग है, मान लो सौ शेयर है तो आपको जीरो दिए जाएंगे। और वहाँ पे कंपनी ने ये भी बोला है कि DELISTING करी जाएगी, मतलब हंड्रेड परसेंट में से यहाँ पे अभी क्या हो रहा है कि एट परसेंट स्टेक तो है ना फाइनेंशियल क्रेडिटर्स को दिया जाएगा और बाकी नाइन्टी टू परसेंट VIDEOCON रखेगा, और ये सारी कंपनीज में हो रहा है। इसके अलावा मेरे को नहीं लगता आपको कोई और प्रूफ देने की मेरे को ज़रूरत है। मैं वीडियो ज़्यादा लंबा करके कुछ आपको बताना भी नहीं चाह रहा हूँ क्योंकि इसमें कुछ और बचा भी नहीं है। VIDEOCON पूरी खत्म हो रही है, DELIST हो रही है। DELIST कब हो जाएगी? नेक्स्ट सेवन डेज़ के अंदर आप मान लो कि DELIST हो जाएगी। और जैसे कि आज जो हालतें चल रही है, अभी यहाँ पे अपर सर्किट खुल गया है, हो सकता है कि यहाँ पे कल से ना लोअर सर्किट लगने लग जाए और फिर आप शायद शेयर भी नहीं बेच पाओगे। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको फटाफट से बता रहा हूँ ताकि आप अगर कल यहाँ पे है ना वो हो जाता है आपका लोअर सर्किट लगता है तो आप क्या करो, मैं आपको बता देता हूँ। अभी ये वीडियो है ना मार्केट के बाद ही रिलीज़ हो पाएगा because of some issues, हम लोग को दूसरा काम भी बिजी था। जी टी टी ऑर्डर डाल लो ज़ीरोधा में, आपको पता है जी टी टी ऑर्डर कैसे डालते हैं, नहीं तो Youtube पे सर्च कर लेना, बहुत जने बता देंगे। एक और तरीका ए एम ओ ऑर्डर डाल लो, ए एम ओ ऑर्डर डाल देना और ये ए एम ओ ऑर्डर पाँच परसेंट का सर्किट लोअर सर्किट कैलकुलेट करके डालना। अभी मैं यहाँ पे लोअर सर्किट यहाँ पे कैलकुलेट नहीं कर रहा हूँ, क्यों? क्योंकि अगर मैंने वो सर्किट कैलकुलेट करके बता दिया तो आप लोग है ना उसी पे ऑर्डर डाल दोगे और कल आपके अगर कम भाव पे बिक गए तो आप हमें ही वापस यहाँ पे कमेंट में गालियाँ लिखोगे। इसलिए मैं अभी कुछ नहीं बता रहा हूँ, मैं तरीका बता रहा हूँ लोअर सर्किट में कैसे बेचते हैं। अगर आपको ये जानना है लोअर सर्किट में कैसे बेचते हैं तो हम लोग ने डी एच एफ एल पे एक बार वीडियो भी बनाया था, डिटेल वीडियो था कि डी एच एफ एल को या फिर ऑर्चिड फार्मा को लोअर सर्किट में कैसे बेचे, वो सारी चीज़ें बताई थी। कुल मिला के बात यह है, VIDEOCON से दूर होने की बहुत ज़रूरत है, जेट एयरवेज से दूर हो जाओ। सभी तरह की जो ऐसी कंपनीज है ना जिनमें रिजोल्यूशन वगैरह प्लान चल रहा है और वो सब चीज़ें हो रही है, ठीक है, कंपनियां दिवालिया हो चुकी है और अभी उसकी बिडिंग विडिंग चल रही है, सब कंपनियों से दूर हो जाओ। ऑर्चिड फार्मा, रुचि सोया, मोनात इस्पात, कितने एग्जाम्पल हैं, सब में सेम चीज़ हुई है। और D H F L, Lakshmi Vilas bank और इनमें तो शेयर होल्डर्स के पास कुछ बचा ही नहीं, बाकियों में फिर कुछ तो बचता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी, दूर रहो, दूर रहो, दूर रहो, ऐसी कंपनियों से दूर रहो। मल्टी बैगर बनने के चक्कर में यहाँ पे अपन आ, सब कुछ खो देंगे, ठीक है ना। मल्टी बैगर स्टॉक में ढूंढो शांति से अपने। अगर आप मार्केट में नए हो, मैं बार बार बोलता हूँ, सेंसेक्स और निफ्टी की कंपनीज में लगाओ। अगर आप देखोगे मोतीलाल ओसवाल का जो है टारगेट है दो साल के अंदर यहाँ पे जो कि करीबन दो लाख का है, सेंसेक्स दो लाख होने का टारगेट है उनका ए अगले दस साल में। तो आप अगर दस साल में पैसा चार गुना कर रहे हो तो क्या प्रॉब्लम है? टीसीएस में तो वैसे भी पैसा बना ही है ना, आगे भी बन जाएगा, दस बीस परसेंट रिटर्न तो दे ही जाएगा। बीस परसेंट रिटर्न आप सोचो क्या होता है, आप क्यों यहाँ पे पीछे पड़ रहे हो? आ, हम हमको दस दस परसेंट का रिटर्न हर महीने चाहिए, नहीं होता। ये बुल मार्केट था दो हज़ार बीस एक बहुत बड़ा बुल मार्केट था, अभी दो हज़ार इक्कीस में बहुत सारी ऐसी अड़चने आएंगी। कल अडानी का शेयर प्राइस गिरा है ना, अडानी के बारे में भी हम लोग ने हर बार बताया था, वो जो कल सारी बातें आई थी ना एफ आई आईज वाली, हमारे अडानी ग्रीन या अडानी ग्रुप के जितने भी फंडामेंटल एनालिसिस वीडियोस है छः के छः कंपनीज़ की, सब में एक बात हम लोग ने बोली थी कि ये एफआईआई बहुत बड़े प्रॉब्लमेटिक है। हम लोग ने एक ये भी बताया था कि अडानी ग्रीन के प्रमोटर ने 20 परसेंट स्टेक अपना लगभग 50 परसेंट के भाव पे बेचा था, साढ़े चार सौ में बेच दिया था जब बाजार में भाव ग्यारह सौ था। ये एकदम एक्सक्लूसिव एनालिसिस है, किसी ने नहीं डाला है। चलिए इसी तरह के एक्सक्लूसिव एनालिसिस के लिए चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लें, उस Telegram को ज्वाइन कर लें, वहाँ पे आपको ऑलरेडी सारी न्यूज़ आ जाती है और सबसे पहले न्यूज़ वहीं आती है। हम वीडियो तो अभी बना रहे हैं बट न्यूज़ तो हम लोग वहाँ पहले ही डाल देते हैं। वहाँ पे हमने NCLT का ये ऑर्डर भी डाल दिया है, आपको डिटेल में पढ़ना है और कुछ जानना है, एनसीडी का क्या होगा, बैंक्स का क्या होगा, वो सब है। कुछ होने नहीं वाला है, बहुत कम पैसा दे रहा है, केवल चार टका पैसा दे रहा है, वो भी फिनेंशियल क्रेडिटर्स यानी बैंक्स को दे रहा है, बाकी सबके लिए तो कुछ भी नहीं छोड़ा है, खाल उधेड़ के रख दी है, जैसे कि NCLT के जज ने भी बोला है, ठीक है। तो हेयर कट इसको बोलते हैं और ये होता है वेल्थ डिस्ट्रक्शन। चलिए थैंक यू सो मच, मैं दुआ करता हूँ आपका पैसा बच जाए, आप कल यहाँ पे VIDEOCON की शेयर बेच पाओ और निकल पाओ। Thank you so much.